यह वीडियो जो आप देख रहे हैं वो सिस्टम के रक्षा के जिम्मेदारी उठाने की कसम खाने वाले पुलिस के ही एक अधिकारी की है आमतोर पर आपने लोगों के अंदर वर्दी के प्रति सम्मान देखा होगा लेकिन जब वर्दी दागदार हो जाए तो समाज के अंदर वर्दी के प्रति सम्मान खत्म हो जाता है कुछ ऐसी ही घटना सुपौल से सामने आई जिन महासय को आप उठक बैठक करते हुए अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो महा से पुलिस विभाग में हैं और ASI के पद पर हैं लेकिन आज लोगों ने उनके दरोगा होने का पूरा रुत्बा ही जाड़ दिया है पूरा मामला क्या है सब बताएंगे लेकिन पहले वीडियो चेत्र का बताया जा रहा है बताया जाता है कि ASI का नाम संजय सुकला है और वो भीमपूर थाना में पदस्था पित है जो देर रात एक महिला के घर से आपत्ती जनक स्तिथी में पकड़ा गया है लोगों के हत्ते चड़ने के बाद उसकी जम कर धुनाई हुई और डंड के इस रूप में कान पकड़कर उठक बैठक भी करवाया गया इस पूरी घटना का वीडियो किसी ने वाइरल कर दिया जिसके बाद आसपास के छेत्र में पूरा मामला आग की तरफ फैल गया जाहिर है उसके बाद पुलिस विभाग भी हरकत में आई इस बीच देर रात ही के पर अस्थानिये मुखिया पती सपैक सद्यक्ष रमेश मुखिया पहुंचे और एसाई के बारे में ठाना ध्यक्ष को सूचना देकर एसाई को उनके हवाले कर दिया मारपीट के दौरान दरोगा का पिस्टल भी गायाव हो गया जिसे बाद में बरामत कर लिया गया कि रात में करें एक बज़े में ग्रामीनों ने सुन्हों को फोन से सुचना दिया कि संजेश शुकला जो है महिला के घर में पकराया है इसको ग्रामीन मारपीट कर रहा है इसलिए आप आईए हमने गया तो सही में देखे कि उसको जो है कुर्शी पर बैठाय हुआ था तो बड़ाओ को सुचना दिये बड़ाओ आये और उसको ले गए था ने चुकि यह उस महिला के यहां रात भी रात काफी दिनों से आना जाना था लोगों को पुरा खराब लग रहा था और उसी के चलते यह ग्रामीन पहले से अक्रोसी था ही आज सुन्जोग हुआ की रात में जो है उसके घरे में पकर लिया ग्रामीन सब लगवास साड़े बारा बज़े करीब एक मामला और पिस्टल का पिस्टल जो है मारपिट के दर्मियान उसकला जी खुदे उस एक महिला को बगलबाली महिला को दे दी जिसके कि हां वूँ जाके अक्सर मुटसाहील रखता था उसी महिला को पिस्टल दे दिया था और मारी मारपिट के दोरा नहीं और बाद में जब हम लोग काफी दवाब दिये महिला को तो प्रिस्टल घर के आगे फिक दिया हूँ तो वो पिस्टल हमने अपने कब्जे में लिया बताते चलें कि इलाके में सामा चेकवा पर्व के असर पर जागरण का आयोजन किया गया था जिसमें कालकारो दोरा स्टेज पर नाचगान का कायकरम प्रस्तूत किया जा रहा था इस दोरान उक्त एसाई को स्टेज पर भी देखा गया था लेकिन कुछी समय बाद वो कहीं गायब हो गया बाद में पास के ही एक महिला के घर से उसे आपत्ती जनक हालत में पकड़ा गया बताते चले कि दरोगा का इस महिला के यहां पहले से आना जाना था जिसके कारण वो आसपास के लोगों की नजरों में चड़ गया था इस पूरे मामले को लेकर पुलिस कप्तान के संग्यान लेते हुए ततकाल करवाई करते हुए उक्त एसाई संजय सुकला को निलम बित कर दिया है